Hello everyone, welcome back to our channel. आप सभी लोग कैसे हो? होप आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। आज मैं आप सभी के साथ चना daaltadka शेयर करने जा रही हूँ, वो भी बस पाँच मिनट में बन करके तैयार, बिना कढ़ाई यूज़ किए हम कुकर में इसे झटपट बना लेंगे। और जब आपके घर कोई गेस्ट भी आए तो आप इसे मॉर्निंग के टाइम नाश्ते में आराम से ईज़िली इसे सर्व कर सकते हैं और उन्हें भी बहुत टेस्टी लगेगा। ये बन कर के बहुत ही स्वादिष्ट होता है। और देखिए मैं इसे सर्व कर रही हूँ भुजिया, सैलेड, दही, रोटी और चना daaltadka के साथ। तो आप भी इसे अपने अपने घरों में बनाइए। तो इसके लिए हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम एक जार लेंगे। जार में मैंने तीन चॉप्ड tomato डाला है, तीन red chilli, उसके बाद थोड़ा सा gota dhaniya और इसका हम एक फाइन पेस्ट बना करके तैयार कर लेंगे। मैंने एक कटोरी coconut कट करके लिया था और एक कटोरी चना दाल धो के लिया है। अब मैंने कुकर लिया है, उसमें थोड़ा सा ऑयल डाला है। आप जो भी ऑयल खाते हैं वो यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद मैंने इसमें थोड़ा सा जीना जीरा डाला है, दो लौंग और पेस्ट जो हमने बना के रखा था tomato का वो डाल दिया है। इसे अच्छे से फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के बाद इसे मैं दो मिनट के लिए लो फ्लेम फ्लेम पे कवर करके पका लूँगी। उसके बाद ये देखिए तेल थोड़ा सा ऊपर सा आ गया है, हमारा जो tomato है वो हल्का सा फ्राई हो चुका है। अब मैं इसमें चॉप्ड नारियल जो हमने रखा था वो डाल देंगे। उसके बाद turmeric powder डालना है, garam masala, धनिया पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, नमक, कस्तूरी मेथी और इसके बाद इसे अच्छे से हम मिला लेंगे। इसमें देखिए मैंने कोई एक्स्ट्रा मसाला नहीं डाला है, ना इसमें हमें अनियन डालना है, ना गार्लिक डालना है। ये आप भगवान को भी, जो ठाकुर जी हैं उन्हें भी भोग लगा सकते हो, कृष्ण कन्हैया को। ये देखिए अब मैं जो चना दाल है वो डाल दूँगी इसमें। अच्छे से इसे हम मिक्स कर लेंगे। मिक्स कर लेना है। ये देखिए ये मिक्स होने के बाद कुछ इस तरह से ही दिखेगा। इसके बाद इसमें हम दो कर दो गिलास करीब पानी ऐड कर देंगे। ये देखिए अब फिर से इसको मिला लेंगे अच्छे से। उसके बाद मैं इसमें करी पत्ता डाल दूँगी थोड़े से। आप इसे स्किप भी कर सकते हो, बट जो कड़ी पत्ता का टेस्ट होता है वो बहुत ही अच्छा होता है, इसीलिए अगर आप ऐड करोगे तो इसका टेस्ट और इन्हेंस होगा। अब मैं इसमें पाँच विसल लो फ्लेम में लगवा लगाऊँगी। ये देखिए मेरा जो पाँच विसल है वो लग चुका है और दाल कुछ इस तरीके से रेडी हो चुका है। ये बिल्कुल ही पक जाता है अच्छे से, हमें कोई इसको सोक करने की ज़रूरत नहीं है दाल को पूरी रात। हम कुकर में भी लो फ्लेम में पाँच सीटी लगाने के बाद दाल जो है हमारा बहुत ही अच्छा तैयार हो जाता है। मैंने एक बाउल में निकाल लिया है, इसको मैंने धनिया पत्ता से गार्निश कर लिया है।
देखिए, अब ये जो दाल tadka बना है वो बिना लहसुन प्याज के बना है और बहुत ही स्वादिष्ट होता है। हम आप लहसुन प्याज भी भूल जाओगे इस दाल तड़के के आगे में कि लहसुन प्याज वाला दाल tadka और ये जो बिना प्याज लहसुन का होता है वो बहुत ही टेस्टी होता है। आप भी अपने अपने घरों में बनाइए और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए कि आपने जब बनाया तो वो कैसा बन कर के रेडी हुआ और पस, आपके घर में पसंद किया या नहीं। Thank you for watching.